अलविदा अलविदा माहे रमज़ान, अलविदा अलविदा माहे रमज़ान। कल्बे आशिक हुआ पारा पारा, कल्बे आशिक हुआ पारा पारा, उल्फते हिजरो फुरकत ने मारा। अलविदा अलविदा माहे रमज़ान, अलविदा अलविदा माहे रमज़ान। तेरे आने से दिल खुश हुआ था, तेरे आने से दिल खुश हुआ था, दिल का गुंचा खुशी से खिला था। आह अब वक्त रुखसत है आया, अलविदा अलविदा माहे रमज़ान। अलविदा अलविदा माहे रमज़ान। बज़्म इफ्तार सजती थी कैसी, खूब Sehri की रौनक भी होती। होगा अब ये समा सूना सूना, होगा अब ये समा सूना सूना। अलविदा अलविदा माहे रमज़ान। तेरे दीवाने अब रो रहे हैं, मुस्तरब सब के सब हो रहे हैं। कौन देगा इन्हें अब दिलासा, अलविदा अलविदा माहे रमज़ान। अलविदा अलविदा माहे रमज़ान, अलविदा अलविदा माह रमज़ान।
अस्सलाम वालेकुम। रमज़ानुल मुबारक का आखिरी जुमा Jummahtulvida आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और आज का दिन भी बहुत अच्छा गुजरा होगा। अल्लाह का शुक्र है मेरा भी दिन बहुत अच्छा गुजरा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। यहाँ हम लोग Sehri कर रहे थे। Sehri में वही रूटीन का जो होता है, दही मक्खन लस्सी, ये तो मस्ट होता है ना Sehri में, वो तो हर घर में ही होता है। तो यहाँ फ़ारिग होने के बाद, फ़जर की नमाज़ पढ़ने के बाद Sehri करके हम लोग सो गए थे। मैं कभी सो जाती हूँ और कभी नहीं सोती हूँ, लेट सोती हूँ, लेकिन रामीन को सुलाते सुलाते सो गई थी। तो यहाँ सात बीस पे रज़ी ने अलार्म लगाया होता है और मैंने कहा था आज आपने चेंज करके जाने हैं कपड़े, तो मैंने रज़ी का वाइट ड्रेस निकाला था क्योंकि आज ऑफिस का लास्ट डे था और फ्राइडे था, तो इसलिए फिर मुझे अच्छा लगता है कि रज़ी फ्राइडे वाले दिन वाइट कलर का ड्रेस पहने। जल्दी गंदा तो हो जाता है लेकिन बस अच्छा लगता है पहना हुआ। तो यहाँ मैं ड्रेस लेके नीचे जा रही थी, रज़ी जा चुके थे, रामीन ऊपर सो रही थी। तो मैंने कहा था मैं इसको ऐसे ही छोड़ के चली जाती हूँ क्योंकि हम इसको अकेला छोड़ते नहीं हैं सोते में। पहले मुझे रज़ी ने कहा था इसको साथ ले जाओ, मैंने कहा अगर साथ लेके गई ना इसने उठ जाना है, तो जो काम मैंने करना है वो होना नहीं है। तो फिर यहाँ हम लोगों ने कल कपड़े धोए थे, वो उतार रही थी। अभी रज़ी मेरे ख्याल में बाथ वगैरह ले रहे थे, तो मैंने कहा था मैं गेट की कुंडी शुंडी लगा के फिर एक ही दफ़ा ऊपर जाऊँगी। और आज मैंने सोचा था कि जो मेरे ऊपर कबर्ड के कपड़े शपड़े हैं ना, वो ऐसे तुन्ने शुन्ने पड़े हैं, वो मैंने आज ठीक करनी अलमारी रामीन के सोते हुए, क्योंकि अगर रामीन के जागते हुए कोई काम शुरू कर लो वो तो होता ही नहीं है, वो ज़्यादा ख़राब हो जाता है उसको संवारने की बजाय। तो जाते ही मैंने फिर वो काम शुरू किया और ये तकरीबन कोई दो घंटे का काम था। आपको पता है जब एक दफ़ा खिलारा निकालो ना तो फिर सेटिंग करने में बहुत टाइम लग जाता है, ये चीज़ कहाँ रखनी है, वो चीज़ कहाँ रखनी है। और ये मेरी ख़ुद की अपनी गलती है क्योंकि जिस दिन मैंने गर्मियों के कपड़े निकाले थे ना, जो आयरन वाले थे वो मैंने इधर उधर रख दिए थे तरीके से, और ये जो अलमारियों में थे रखे हुए अभी जो आपको खिलारा नज़र आ रहा है, इनकी मुझे भी समझ नहीं आ रही थी कि ये चीज़ें कहाँ से आई हैं। तो जब निकाला फिर तकरीबन बहुत टाइम लग गया था इसको संवारने में, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि रामीन के सोए हुए, रामीन उठ भी गई थी लेकिन फिर सो गई थी, और रामीन के सोते हुए मैंने ये सारा काम कर लिया था। एक दो तीन चार जो खाने अलमारी के वो मैंने सेट किए थे। अभी ये ऊपर से निकाल के जो गंद है वो इस दराज में खिसोड़ रही हूँ तुन तुन के। तो बस ये काम किया था। और जब मैं ये काम कर रही थी तब मुझे मेरे कार्ड्स वगैरह याद आ गए, नज़र आ गए, याद नहीं आ गए, नज़र आ गए। तो मैंने कहा वो भी आपके साथ शेयर कर देती हूँ। अब ये देखें, ये अलमारी में से जैसे कपड़े निकल आए हैं ना, अगर पहले ही मैं इन्हें तरीके से रख लेती ना तो फिर मुझे इतना नहीं खपना पड़ना था। लेकिन ये भी एक औरत की अपनी गलती होती है कि वो पहले तरीके से चीज़ नहीं रखती है और फिर एक दिन बेचारी खप जाती है सारा समेटते हुए। जब बंदा चीज़ें ऐसे निकालता है ना, याद आता है ओ ये चीज़ यहाँ पड़ी थी, ये यहाँ पड़ी थी। अच्छा जी, ये ना पिछले से पिछले साल जब मैंने रज़ी की बर्थडे की थी ना, बर्थडे मतलब बर्थडे, तो फिर मैंने ये रज़ी के लिए कार्ड और ये स्टिक्स बनाई थी और अभी तक मैंने संभाल के रखी हुई हैं और इंशाअल्लाह ताला आगे भी इसको संभाल के ही रखूँगी। ये मैंने बड़े प्यार से, बड़ी मोहब्बत से बनाई थी। शादी से पहले ये सब चीज़ें बनाने का बहुत शौक़ होता था और जब रामीन नहीं थी तब भी बहुत शौक़ था, लेकिन अब तो बंदा तसव्वुर भी नहीं कर सकता, सोच भी नहीं सकता कि कुछ बना ले, क्योंकि रामीन है और रामीन के होते हुए कुछ बन ही नहीं सकता। तो ये कॉपी मुझे मेरे पापा ने ला के दी। जब मेरा बी ए बी एड की मेरी हाँ वर्कशॉप थी ना, तब मुझे ला के दी थी। मेरे पापा जी ने किसी से बनवा के दी थी, उसने भी थोड़ी सी बना के दी थी और मेरे ख्याल में दो तीन दिन रह दो तीन दिन रह गए थे वर्कशॉप को। <coughs> तो मैं जब टीचिंग करती थी बिल्कुल टाइम नहीं होता था ऐसी कॉपियाँ शॉपियाँ बनाने का, तो फिर पापा जी किसी से कह के बनवा देते थे, क्योंकि वो स्कूल में होते हैं, वो मतलब सारे काम करवा सकते हैं, कर सकते हैं। तो ये कार्ड्स मैं शादी से पहले 2014 से हैं मेरे पास, जो मैंने ख़ुद मतलब 14 से लेके अब तक हैं, और ये ख़ुद ही बना के रखती थी, क्योंकि जब किसी की बर्थडे बर्थडे होती थी ना तो बंदा कार्ड निकालता था, लिखता था या कोई पिक्चर वगैरह ऐड करता था तो दे देता था। तो यहाँ ये कार्ड्स मैंने ख़ुद के बनाए हुए हैं, इसमें मेरे भाइयों का मैं साथ ले आई थी, बस ऐसे ही याद के लिए। और जो नीचे पिंक कलर का नज़र आ रहा है वो मैंने अपने पापा के लिए बनाया था, ये मुझे मेरी फ्रेंड ने दिया था मेरी बर्थडे पे। हम्म, अब तो इससे बातचीत होती नहीं है। तब जब हमारी दोस्ती थी तो पक्की वाली दोस्ती थी, पक्की वाली। हम लोग एक जैसे जूते, एक जैसे कपड़े लेते थे। और इस दोस्त से मैं इतना प्यार नहीं करती थी जितना ये मुझसे करती थी। ये अट्ठारह तारीख़ 2015, आठवां महीना 2015 का कार्ड है। और ये मैंने अपने पापा के लिए बनाया था। राइटिंग तो ना देखिएगा, राइटिंग ऐसी गंदी मंदी सी है। तो बस ये थे कार्ड्स, भाइयों का कार्ड पहले खुल खोल के आपको दिखा दिया था। और आज जुम्मा था, पहले मैंने वाइट ड्रेस निकाला था, फिर मैंने कहा ये पहन लेती हूँ क्योंकि गर्मी का दिन था आज ज़रा। फिर मैंने ये वाला ड्रेस निकाला, ये पहना। चूड़ियाँ बस ऐसे ही शौक़ से पहनी थी क्योंकि कल मेरे भाई ने कहा तुम सादा सादा सी रहती हो, ज़रा सज संवर के भी कैमरे के सामने आ जाया करो। तो मैंने कहा आज मैं फुल सज संवर के अपने भाई के सामने जाऊंगी और अमीन को भी सजा संवार के दिखाऊंगी। तो हम लोग फिर आज बहुत प्यारे प्यारे लग रहे थे। चूड़ियाँ मैंने काफ़ी देर बाद पहनी थी, एनिवर्सरी पे पहनी थी दो तीन मिनट के लिए, फिर आज पहनी थी। तो ये फुल ड्रेस है जो आज मैंने पहना था। इसके ट्राउज़र पे थोड़ी सी डिज़ाइनिंग थी, वो मैंने आपके साथ शेयर की हुई है। यहाँ लाइट मैंने खुद ही ऑन नहीं की थी, मैंने कहा था ऐसे तो फिर ऐसे ही सही। तो ड्रेस और कलर मुझे बहुत पसंद है।
और इसका स्टाफ भी बहुत अच्छा है। और यहाँ फिर हमारा अफ्तारी का टाइम था और आज अफ्तारी में फिर फुल्कियाँ बनी थी। और ये है खजूर का मिल्क शेक और इसमें था सागुदाना। हेल्दी ड्रिंक है, हेल्दी ड्रिंक। और आज हमने अगर अफ्तारी में कुछ बनाया नहीं था तो माशाल्लाह से हमारी अफ्तारी बाहर से आ गई थी। तो अफ्तारी में समोसे भी थे, चिप्स भी थी, फ्रूट चाट फ्रूट चाट नहीं थी, फ्रूट वैसे ही था और और क्या था, चाट थी हाँ। तो ये दही फुल्की हमने घर पे बनाई थी और बाकी चीज़ें इसलिए नहीं कुछ भी बनाया कि एक तो हमारी अफ्तारी बाहर थी लेकिन वो एकदम से कैंसिल हो गई, तो इसलिए फिर हम लोग कुछ बना नहीं सके। हमने कहा था कबाब शबाब अगर खाना हुआ तो अफ्तारी के बाद खा लेंगे, लेकिन दही फुल्की खाने से और ये छोटी मोटी चीज़ें खाने से इतना पेट भर जाता है कि फिर बाद में तो बिल्कुल दिल नहीं करता खाने को। और फिर हमने आज दो रोटियाँ बनाई थी और चार बंदों ने खाई थी। और आप लोगों ने बताना है कि आज की नात आपको कैसी लगी और जो पहले मैं पढ़ती हूँ वो कैसी लगी और मेरी आवाज़ कैसी लगी, तर्ज कैसी लगी। और अगर आपको मेरे व्लॉग्स अच्छे लगते हैं तो लाइक किया कीजिए और मेरी वीडियोस को अपने फैमिली फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ भी शेयर किया कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया करें। तो आज जैसे कि पच्चीसवीं रात है और इबादत की रात है, आज हम लोगों ने सात दफ़ा सूरत दुखान पढ़नी है। तो अभी अफ्तारी के बाद चाय पीने के बाद शुरू कर देंगे क्योंकि सूरत दुखान जो है वो बख्शिश के लिए है, ठीक है, बख्शिश के लिए, हमारे गुनाहों की माफ़ी के लिए, और वो ज़रूर पढ़नी चाहिए। मतलब जो भी ताक रात है ना, हर ताक रात में इबादत करनी चाहिए। तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो, मेरी नात अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा।